ओ राश्पती जिसे बिदेशी महिला से प्यार हुआ तो इस शादी के लिए भारत का खानून बदला गया। ओ राश्पती जिसने रवर स्टाम बनने से इंकार कर दिया था। वो राश्पती जिसने महत्मा गाधी का इंटर्वीव लिया और गाधी से ऐसे सवाल पूछे कि वो हक्का बग्का रह गए नमस्कार मैं उपेंद कुमार क्विंट हिंदी के पॉड़कास्ट सियासत में आज बात भारत के दस्वे राश्पती रहे कोचेरील रामन नरायनन की आखिर क्यों क्योंकि 9 नौवंबर को ही उन्होंने दुनिया को अलविदा कहा था तो आए सुनते हैं कैसी थी के आर नरायनन की जिन्दगी साल था 1949 लंदन स्कूल आफ एकोनोमिक्स और पॉलिटिकल साइंस में डिक्री हांसिल करने के बाद के आर नरायनन भारत लोटे थे इस दोरान वो अपने साथ एक पत्र भी लेकर आये थे ये पत्र था उनके गुरू और प्रख्यात अरशास्त्री हेराल लौस्की का लौस्की ने ये पत्र ततकालीन प्रधान मंत्री जवार लाल नहरू के लिए भेजा था दर असल लौस्की नहरू के बहुत अच्छे मित्र थे और नहरू भी लौस्की का बहुत सम्मान करते थे लौस्की ने किया नराणन से कहा था कि ये पत्र तुम खुद जाकर जवाहरलाल नहरू को देना भारत लोटने के बाद किया नराणन ने जवाहरलाल नहरू से मिलने के लिए प्रधानमंती कार्याले से वक्त मांगा धरसल ओ दूसरा तोर था उस समय पी-म से मिलना इतना मुश्किल नहीं होता था नरानन को भी जवारलाल नहरू से मिलने का वक्त मिल गया अपने एक इंटर्विव में नरानन ने बताया था कि पंडित नहरू ने संसत भौन में मुझसे मुलाकात की हमने कुछ दिर लंदन की बाते की और कुछ आपचारिक बाते भी हुई उसके बाद मैंने अभास कर लिया कि मुलाकात का वक्त खतम हो गया है तब मैंने उन्हें अलविदा कहा और कमरे से बाहर जाने से पहले लौसकी का पत्र पंडित नहरू को सौप दिया उन्होंने कहा कि बाहर घुमाओदार आधे कलियारे तक ही पहुँच पाया था कि मुझे लगा कि मैं जिस दिशा से आया हूँ उधर कोई ताली बजा रहा है मैंने गुम कर देखा तो पंडित नहरू ने मुझे वापस आने का इशारा किया दरसल मेरे जाने के बाद पंडित नहरू ने वो पत्र खोल कर पढ़ लिया था मैं जैसे ही पंडित नहरू के खरीब पहुचा तो उन्होंने जट से पूछा कि तुमने ये पत्र पहले मुझे क्यों नहीं दिया तो मैंने जवाब दिया कि शमा चाहता हूँ मुझे यही बहतर लगा कि मैं ये पत्र आपको जाते वक्त सौपू इस मुलाकात के कुछ दिनो बाद ही पंडित नहरू ने कहा नरायन को भारती विदेश श्रेवा के ताहत मैंनमार में भारत का राज़दूत रहते विए ही नरायन की वहाँ की एक महिला मित्र से नसदीखिया बढ़ने लगी ये नजदी की धीरे धीरे प्यार में बदली और मामला शादी तक पहुँच गया दरसल नरायनन अपनी विदेशी महिला मीत्र माट टिंटिन से पहली बार लंदन में मिले थे नरायनन के गुरू लौस्की ने राजनीती का अजादी पर एक व्याख्यान रखा था जिसमें नरायनन ने राजनीती का अजादी पर बहुत ही प्रभावशाली भाशर दिया था इसे व्याख्यान के दोरान नरायनन की मुलाकात माट टिंटिन से हुई थी उस समय वो YWCA यानि Young Women Christian Association में काम कर रही थी और नरायनन एक छात्रुवा करते थे नरायनन और माट टिंटिन की शादी के बीच एक पेंच पंस रहा था क्योंकि नरायनन भारतिये विदेश शेवा में कारियरत थे और माट टिंटिन एक विदेशी महिला थी ऐसे में भारतिये खानून दोनों की शादी की इजासत नहीं देता था ये बात नरायृनन भली भाती जानते थे इस समस्या के हल के लिए उन्होंने पंडित नहरू से समपर किया और सारी बाते पंडित नहरू को बताई पंडित नहरू ने इस शाधी के लिए हाँ कर दी इसके बाद 8 जून 1921 को दिल्ली में नरायनन और मार्टिंटिन की शादी हुई शादी के बाद मार्टिंटिन का भारतिय नाम उशा रखा गया इससे पहले कि हम आगे बढ़े हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ कि क्विन का एक पॉड़कास्ट है उर्दो नामा जिसकी होस्ट फवेहा हैं और इस अपतेवे आसमान से जुड़ी उर्दु शायरी और नजमों के बारे में बात कर रही हैं आप इस पॉड़कास्ट को आप अपने मन पसंद प्लेटफॉर्म पसुन सकते हैं तो आप चलते हैं कि यार नारानन की कहानी की ओर साल 1945 में पढ़ाई करने के लिए लंदन जाने से पहले नारानन ने महात्मा गाधी का इंटर्विव लिया था दरसल नारानन एक पत्रकार भी थे उन्होंने साल 1943 से 1945 के बीच दे हिंदू और टाइमस आफ इंडिया के लिए मुंबई समवादाता के रूप में काम किया था इस दोरान उन्होंने महात्मा गाधी का इंटर्विव लिया था नारानन स्लेट पर लिख कर प्रश्ण पूछते थे और महात्मा गाधी लिख कर उसका जवाब देते थे गुपाल किष्ण गाधी अपनी किताब Of A Certain Ais 20 Life Sketches में लिखते हैं कि के या नारानन ने महात्मा गाधी के सामने दो प्रश्ण खड़े किये थे पहला ये था कि आपने हमारे लिए सत्य और असत्य को सरल बनाया है लेकिन जब एक साथ दो सत्य सामने आकर खड़े हो जाएं तो ऐसी इस्तिति में क्या करना होगा और दूसरा सवाल ये था कि जब इंगलेंड में लोग मुझे स्चुआच शूत के बारे में पूछेंगे तो क्या मुझे सच कह देना चाहिए या भारती होने के नाते अपने देश का बचाव करना चाहिए नारानन के दोनों सवालों को सुनकर महात्मा गाधी हक का बक्कर आ गए थे के या नारानन का जन्म 27 अक्टूबर 1920 में किरल के उज्जाओर में फूस की जोपड़ी में हुआ था नारानन के पिता आरवेद्यार आयुलवेद के डॉक्टर थे लेकिन उनके पास इतने पैसे नहीं होते थे कि वो अपने पेटों के फीस भर सके नारानन साथ भाईयों में चोथे के थे नारानन का परिवार काफी गरीब था इनके पुरवज परवान जाती से आते थे जो नारियल तोड़ने का काम किया करते थे केयार नरानन ने एक इंटर्वीव में बताया था कि स्कूल के दिनों में हमें बहुत अपमान सहना पड़ता था, क्योंकि जब भी फीस मांगी जाती थी, तो हमारे पास उतने पैसे नहीं होते थे कि हम स्कूल का फीस दे सकें, तो हमें क्लासरूम से बाहर कर दिया जाता था, ऐसे में हम क्लास के बाहर खड़े होकर खिड़की से ही देख कर पढ़ा करते थे, दरसल केयार नरानन को पढ़ने का बहुत शौक था, लेकिन पैसे नहीं होने की वज़ा से किताबे भी नहीं खरीद पाते थे, तो उनके बड़े भाई केयार निलकंतन चातरों से पुस्तक में इसनातक किया और फिर साल उनीश स्वत तालिस में त्रामण कोर विश्विद्दाले से इसनातकोत्तर की परिक्षा में टॉप किया, नरानन त्रामण कोर विश्विद्दाले के पहले दलित छात्र थे, जिसने इनो सिटी टॉप किया था, साल उनीश स्वत पैंतालिस मे जेर्डी टाटा से छात्वित्ती मिलने के बाद नरानन पढ़ाई के लिए लंदन चले गए जब वहां से लोटे तो भारती ये विदेश शेवा में नोकरी की अमेरिका, लंदन, टोक्यो, चीन, तुर्की, रंगून, कैन्बरा और हनोई में भारती राज़ूत के रूप में काम किया इसके बाद इन्होंने राजनिती में एंट्री की तो केरल की उट्टा पलल सीट से 1984, 1989 और 1991 में लगातार तीन बारसान सक्ट चुने गए राजिवादी सरकार में विदेश मंत्री रहे और साल 1992 में देश के नौवे उप राशपती चुने गए इसके बाद 25 जुलाई साल 1997 में देश के दसवे राशपती बने मैं उमीद करता हूँ कि अब तक आपको ये पॉड़कास्ट अच्छा लगा होगा अगर आप मेरी आवाज के साथ मुझे देखना भी चाहते हैं तो क्विंट हिंदी के यूटूब चैनल पर आप सियासत के वीडियो एपिसोड भी देख सकते हैं हम वहां मिलते हैं हर शनिवार शाम साथ बजे तो आगे बढ़ते हैं कि यार नारानन की कहानी की ओ राश्पती चुने जाने के बाद नरानन ने अपने संबोधन में कहा था कि देश का सरोच समवेधानिक पद एक ऐसे व्यक्ति को प्रदान किया गया है जो धरातल से जुड़ा है धूल और गर्मी के बीच चला है यह निर्वाचन साबित करता है कि एक सामान नागरीक भी समाजीक और राजनीतिक जीवन में केंद्री ये भूमिका निभा सकता है मैं इसे अपनी व्यक्तिगत प्रसन्नता नव मान कर एक सार्थक और प्रतिष्ठा पूर परंपरा का आरम मानता हूं राशपती रहते नाराणन ने कई फैसले लिए जो मिसाल बन गए उन्होंने उत्तर प्रदेश और बिहार में राशपती शाषन लगाने की केंद्र की अनुशंसा को खारिज कर दिया था और पुनर विचार करने के लिए बेज दिया था अपने कारेकाल के दोरान ही दो लोग सभा के कारेकालों को भंग कर दिया था जब साल 2002 में कुजराद दंगा हुआ था तो उन्होंने एक पयान दिया था जिसके दुनिया भर में चर्चा हुई थी उन्होंने एक इंटर्विव में कहा था कि भारत के राश्पती के रूप में मैंने बेहत दुख और स्वैम को असहाय महसूस किया ऐसे कई अउसर आए जम्मेतेश के नागरिकों के लिए कुछ नहीं कर सका इन अनभवों ने मुझे काफी दुख पहुँचाया सिमिश शक्तियों के कारण मैं पीड़ा महसूस करता था 9 नौमबर साल 2005 को के यार नारानन ने दिल्ली के आर्मी रिसर्च और रैफरल हॉस्पीटल में अन्तिम सांस ली नारानन ने अपने राश्पती पत से विदाही के भाषन पर कहा था कि जब मैं किरल की ओजाओर में विविन धर्माव लंबियों के साथ रहते हुए बड़ा हो रहा था तब धर्मिक सहिंशुरुता और एकता के साथ हिंदू और क्रिष्ट्रियन लोगों ने हमारी अरंबिक शिक्षा में मदद की थी इसी तरह मेरे चुनाव प्रचार में भी सभी धर्मों के लोगों ने हिस्सा लिया था ऐसे में भारत की एक्ता और प्रजात तंत्रिक व्योस्था के लिए धार्मिक शेहशुर्ता का होना बहुत जरूरी है हिंदूओं को चाहिए कि वे बहुत संख्या खोने के कारण हिंदुत्तों के परामपरिक मुल्यों के अनुसार सभी धर्मों का सम्मान करें तो ऐसी थी भारत के पहले दलित राश्पती के यार नारायन के जिन्दगी ये कहानी आपको कैसी लगी हमें क्विन की इमेल आईडी या इंस्टाग्राम पर लिख कर बताएं और सियासत का अगला एपिसोड किस पर होना चाहिए ये भी सुझाओ दें तब तक के लिए नमस्कार फिर मिलते हैं एक नएपिसोड के साथ सियासत क्विन्ट हिंदी का ओरिजिनल पॉड़कास्ट है इससे एक्सक्यूटिली प्रोड्यूश किया है रितु कपूर और संतोष कुमार ने इस एपिसोड को एडिट किया है अंजली पलोड ने और बैकडाउन म्यूजिक बीमजी प्रोडक्शन से लिया गया है आप सुन रहे थे दे कुंट का पॉड़कास्ट